How to reduce belly fat in one month, one week, three month. भाई यहाँ तक तो ठीक भी था जहाँ लोग एक महीना, दो महीना, एक हफ्ता टाइम ले रहे थे, लेकिन यूट्यूब पे लिटरली एक ऐसा वीडियो अपलोडेड है जिसमें लिखा हुआ है, टाइटल है उसका how to reduce belly fat in one day, just one day, ठीक है। और वो वीडियो अपलोड हुआ है bright sight नाम के काफ़ी रेप्यूटेड चैनल से, जिसपे काफ़ी ज़्यादा व्यू भी है। मतलब एक दिन में bellyfat घटाने वाले लोगों का संख्या है दुनिया में, ठीक। अब इस वीडियो का अगर हम आपको मोटा मोटी समरी दें तो इसमें यही बताया गया है कि पूरे दिन आपको अलग अलग तरह का ड्रिंक पी के रहना है, फैट कम हो जाएगा, bellyfat पक्के कम हो जाएगा एक ही दिन में, ठीक है। अब अगर कोई थोड़ा सा भी एजुकेटेड है तो हमको ये एक्सप्लेन करने का जरूरत नहीं है उसको कि spot reduction myth है, ठीक है, यानी पर्टिकुलरली किसी एक एरिया से फैट नहीं जाता है, जाता है तो पूरे बॉडी से जाता है, ठीक है। और bellyfat रिड्यूस करने का या फिर पूरे बॉडी पर से फैट रिड्यूस करने का ऑर्थोडॉक्स मेथड यही है, caloricdefict में जाइए, ठीक है। अब यहाँ भी लोग क्या करते हैं, बहुत लोगों का क्या कंसर्न रहता है कि वो एक्सट्रीम caloricdefict में चल जाते हैं, कंप्लीटली खाना बंद कर देते हैं। वो टोटली आपके बॉडी के लिए अनहेल्दी है। थोड़ा कैलोरी को काटिए और थोड़ा एक्सरसाइज बढ़ाइए और अपने बॉडी को टाइम दीजिए, धीरे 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 करके फैट अपने आप चला जाएगा, पहला बात। दूसरा बात, bellyfat से ओवर ऑब्सेशन, ठीक है। बहुत लोग जो एक्सरसाइज शुरू करते हैं, ठीक है, उनका थोड़ा टाइम बाद bellyfat कम होने लगता है, यानी कि उनका वेस्ट का साइज जो है धीरे धीरे श्रिंक करने लगता है। लेकिन उसके बाद उनके अंदर इतना ज़्यादा ऑब्सेशन आ जाता है कि थोड़ा बहुत भी चर्बी अगर उनको दिख जाता है वहाँ पे तो वो ऑब्सेस हो जाते हैं कि भाई हमको ये भी हटाना है, ठीक। और उसके चक्कर में वो ये सब तरह का वीडियो देखते हैं, ठीक है, जिसमें कंप्लीटली लोगों को मिसगाइड किया जाता है, ठीक। अगर आपको हम फैट बर्निंग मैकेनिज्म समझाएं, यानी आपके बॉडी से फैट जाता कहाँ कैसे है, तो उसमें होता क्या है कि जब भी हम लोग कोई सा भी ऐसा न्यूट्रिएंट्स, मतलब कोई सा भी ऐसा खाना खाते हैं जिसमें फैट प्रेजेंट है, ठीक है, तो वो फैट हमारे बॉडी में एंटर होता है और लाइपेज के प्रेजेंस में वो फैटी एसिड में टूटता है, ठीक, और फैटी एसिड हमारा बॉडी स्टोर करके रखता है एडिपोज टिश्यू के पास, ठीक है, और उस सेल्स को एडिपोसाइट्स बोलते हैं, ठीक। अब जब आपके बॉडी को एक्स्ट्रा एनर्जी का जरूरत पड़ेगा तब वो फैट के सेल्स को ब्रेक करेगा, मतलब फैट के सेल्स के अंदर फैटी एसिड को ब्रेक करेगा, ठीक, और फैटी एसिड ब्रेक होके कीटोन्स में टूटेगा और आपको एनर्जी देगा, जिसको कीटोसिस बोलते हैं, और कीटोन डाइट का कॉन्सेप्ट भी इसी पे बेस्ड है, ठीक है। अब फैट बर्न होने के बाद जाता कहाँ है भाई? आपका वेस्ट इतना था, इतना से इतना हुआ तो फैट कहीं तो गया होगा, तो फैट मेजरली निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड के थ्रू, आपके बॉडी से रिमूव होता है, ठीक है, और इसी को आप मेटाबॉलिज्म भी कह सकते हैं, ठीक। ये हुआ फैट बर्निंग मैकेनिज्म पूरा पूरा, ठीक। इसको अचीव करने के लिए आपके बॉडी में अगर कार्बोहाइड्रेट का कंसंट्रेशन कम रहेगा तभी आपका बॉडी फैट्स के सेल को कहेगा कि फैटी एसिड को निकालो और ब्रेक करो, ठीक। तो आप जब भी इसी तरह का वीडियो देखेगा तो उसमें एक बात आपको मिलेगा कि कार्ब्स को कंप्लीटली हटा दो, जो कि अनहेल्दी है। कंप्लीटली कार्बोहाइड्रेट को कभी भी अपने डाइट से नहीं हटाना चाहिए, ठीक। कुछ अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट रखना चाहिए। और एक बात हमेशा जान लीजिए कि कभी भी आपको अगर fatloss करना हो तो वो प्रोसेस जितना स्लो रहेगा आपके बॉडी के लिए उतना अच्छा रहेगा। जितना फास्ट के चक्कर में भाई क्या भाई कोई पागल की तरह आपको कहेगा छः सात दिन तक शहर मतलब सात दिन तक टोटली फास्ट कर लो, कुछ मत खाओ, बस पानी पी के रहो, तुम्हारा फैट कम हो जाएगा। ऑब्वियस कम हो जाएगा, पर वो हेल्दी थोड़ी ना है भाई। उससे आपको कितना ज़्यादा साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा आपको पता है, और आपका बॉडी फैट वापस गेन भी कर लेगा, ठीक है। इसीलिए जितना ज़्यादा आप स्लो जाइएगा, ठीक है, और कम्प्लेक्स कार्ब खाइएगा, प्रोटीन कंटेनिंग फूड खाइएगा, उतना ज़्यादा आपका बॉडी अच्छे से फैट को बर्न करेगा, ठीक है, और आपके बॉडी में कुछ मसल्स का भी अमाउंट रह जाएगा। नहीं तो ये सूखा बिना खाने के रहने से आपका बॉडी और ख़त्म हो जाएगा, एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगा, बिल्कुल आपको अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है, अंदर से मरा मरा सा फील होगा, ठीक। तो इस तरह का वीडियो को फॉलो करने से अच्छा है कि नॉर्मल जैसा बॉडी है आपका वैसा छोड़ दीजिए, और fatloss करना है तो अपने बॉडी को टाइम दीजिए, क्योंकि कोई आदमी मोटा एक दिन में नहीं हो जाता है, टाइम लगता है मोटा होने में। अगर आपको एक से दो साल लगा है तो पतला होने के लिए सात से आठ महीना आपको देना होगा। लेकिन इस तरह का वीडियो आपको पता होगा फिर भी बनता है, लोग देखते हैं। आपको पता है लोग इस तरह का वीडियो इतना ज़्यादा क्यों देखते हैं? क्योंकि उनको झूठा बिलीव मिल जाता है कि हाँ भाई ऐसा हो सकता है, फिर नहीं होता है, उनको डिसअपॉइंटमेंट होता है, अंदर से डिमोटिवेटेड सा फील होता है, ठीक है। लेकिन अब हम, हम आपको हार्श रियलिटी बता दिए हैं कि fatloss करना उतना मुश्किल प्रोसेस नहीं है, लेकिन आपको टाइम देना होगा बॉडी को, ठीक है। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर आप तक वीडियो पहुंचा हो तो।